ब्लॉग का समय शुरू हो गया है, वो भी रात से। और मैंने जो है चने जो है भिगो दिए हैं। रात में ही चने भिगोना ज़रूरी है, इसलिए कि क्यों कल छोले और छोलों के लिए मैंने रात में चने जो है भिगो दिए थे। करनी है एक और तैयारी, जो कि आप देखिए ये है मेरे एलोवेरा। और एलोवेरा ख़राब हो चुके हैं क्योंकि मैं इनका ध्यान नहीं रख पा रही हूँ। के लिए सभी चीज़ों का ध्यान रख पाना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ कि मैं रख पाऊँ। खैर मैं ध्यान रखूँगी इसका, मैं इसे ठीक करना चाहूँगी ये ठीक हो जाए। अब मैं इसे धुल लेती हूँ क्योंकि इसमें जो होते हैं एक तरह से जो ये एसिड के तरह होते हैं। मैंने थोड़ी देर इसको रख लिया था, उसके बाद मैंने इसको धुल धुल दिया। और ये जो है ये थोड़ी सी आप देख पा देख रहे होंगे उड़हल के फूल हैं जो कि भगवान जी को चढ़ा हुआ था और मैंने उतार करके उन्हें रख लिया है। और इसके मैंने छोटे टुकड़े कर दिए थे, लेकिन मुझे इतने छोटे टुकड़े तो करने नहीं चाहिए थे क्योंकि इसे निकालने में मुझे बहुत परेशानी हुई। थोड़े बड़े होते तो निकालने में परेशानी नहीं होती। और किनारे से मैंने इनके कांटे कांटे जो जैसे होते हैं ना, मैंने उन्हें निकाल लिया था। बहुत सारे कामों के लिए दिन में समय तो है नहीं, तो रात में ही करके रखना पड़ता है, या फिर वो अपनी देखभाल हो या फिर कुछ बनाना रहा। वर्किंग का तो यही काम है, पहले से प्रिपरेशन करना पड़ता है तब जा कर के कल हो कर के और कुछ हो पाता है। तो ये मैंने जो है मिक्सी के जार में डाल दी है इसके जेल निकाल करके, और फिर इसमें डालूँगी मैं गुड़हल के फूल जो कि भगवान जी से के चढ़े हुए थे, वही मैंने उतार लिए थे। और देखिए इसको निकालने में कितनी दिक्कत हो रही थी, थोड़े बड़े होते तो निकाल, मैं तो मैंने ये इस तरह से छांट छांट के काटा कि वो तो ख़राब हो गए थे, उस तरह से होते नहीं है, लेकिन इस पर बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं। मैं ध्यान ही नहीं रख पा रही इसका। दिनों से सोचते सोचते, और फिर मैंने सोचा कि अब जाड़े का दिन आ जाएगा तो ये सारी चीज़ें लगा पाना मुश्किल हो जाएगा। जाड़ों में मेहंदी लगाने पर सिर जो है दर्द करने लगते हैं। और मैं अब इन्हें क्या करूँगी कि इसको पीस लूँगी, और मिक्सी में पीसने के बाद और थोड़े करी पत्ते उसमें मैंने तोड़ के लाए थे। मेरे पास करी पत्ते के पौधे हैं, एक छोटा सा मैंने गमला लगाया है उसका, तो उसको मैं डाल देती हूँ और फिर इसको हम लोग ग्राइंड कर लेंगे।
ग्राइंड के बाद ये कुछ इस तरह का हो गया है। और इसमें जो था ना, वो मैंने सोचा कि मेहंदी है, मैं एक ये मेहंदी जो है किसी से मैंने मंगवाया था, वैसे एक हर्बल मेहंदी है और मुझे लग रहा था कि पता नहीं कैसा है कैसा नहीं, तो मैं इसको ट्राई नहीं कर रही थी बहुत दिनों से। और ये जो है मुल्तानी मिट्टी है, मैंने पहले सोचा कि ये जो है आंवले का पाउडर है।
ये जो ये जो फूलने के लिए मेहंदी डाला है, वो जो आप देख पा रहे होंगे एक खल है और उस वो पहले स्टील का था, लग रहा था पहले जब लिया था मैंने तो स्टील का था, बाद में वो लोहे का निकल गया। तो इस वजह से मैं हमेशा मेहंदी उसी में रात में भिगो देती हूँ। और ये चाय का पानी था, थोड़ा सा चाय का पानी मिलाने पर लाल हो जाती है मेहंदी और उसमें मैंने थोड़ी कॉफ़ी भी डाली है और फिर रख देते हैं। और ये चने भी ढक के रख देते हैं। अब हो गई ये कल के लिए मेरी मेहंदी फूली है और मेरे चने जो है मैंने वो भिंगा दिए। अब मैं सोने जा रही हूँ। और
गुड नाइट, और मिलते हैं कल सुबह आपसे, तब तक के लिए।
गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, नया दिन और नए सफ़र के साथ मैं Sneha आ गई हूँ आपके इस ब्लॉग में। Naya safar with Sneha. समय है साढ़े पाँच।
के बाद फ्रेश वगैरह होने के बाद जो है सबसे पहला काम झाड़ू लगाने का होता है। उस साफ़ सफाई थोड़ी सी झाड़ पोछ, तो आजकल तो वैसे भी साफ़ सफाई जहाँ कपड़ा देखा नहीं वहाँ पे कपड़ा उठाया और फिर धूल मिट्टी झाड़ने लगे, क्योंकि दीपावली का समय चल रहा है तो हमेशा हाथ में कपड़े ही रहते हैं और साफ़ सफाई होती ही रहती है। लगता है कि कब ये साफ़ सफाई ख़त्म होगी। अब पूजा के कमरे को भी पोछ पाछ करके और उनके बर्तन वगैरह मैं धुल लेती हूँ, ताकि कोई भी पहले मैं नहीं करूँ, कोई भी करे तो ये सारी चीज़ें हुए रहे, नहीं तो वो लोग छोड़ छाड़ के ऐसे ही पूजा कर लेते हैं। और ये धूप दिख रही होगी आपको, ये बड़ा अच्छा लगता है। मेरे पूजा घर में सीधे सीधे धूप ये पड़ता है। ये पूरब का दरवाज़ा खुलता है जिसमें कि बालकनी है और उसी से जो है कि यहाँ पे धूप आती है। वो बहुत अच्छा लगता है जब पूजा के कमरे में सीधे से पहले सूरज की जो रोशनी पड़ती है ना, वो बहुत अच्छा लगता है मुझे। अब आती है खिड़कियों को खोलने की बारी और फिर होती है ये बेड वगैरह जो है साफ़ सुथरे करने का समय। सभी लोग उठ चुके हैं और उठने के बाद बेड में इस तरह से पहले ठीक ठाक कर दूँ। चादरें हल्की हल्की अब हम लोग पतली सी एक डाल रहे हैं, हल्की सी ठंड ठंड हो रही है, उनको भी फोल्ड वगैरह करके ये बेड में ठीक कर देती हूँ।
तो पहले ये सारी चीज़ें जब हो जाती हैं तो मन फ्रेश रहता है कि चलो फिर से खाना बनाना है और खाना बनाने के बाद ये सारी चीज़ें नहीं करनी होंगी। रूम ठीक हो जाता है तो लगता है कि सारा काम हो गया। अब कर लेते हैं हम सोफ़ों को भी साफ़ और थोड़ी झाड़ पुछाई तो हमेशा से वैसे होती रहती है, लेकिन शाम और सुबह झाड़ो पोछो फिर लगता है धूल चढ़ गई और इसे फिर ठीक कर लेती हूँ मैं। और सभी जो कुशन है उनको भी सही से अपने जगह पे लगा दूँ तो लगे कि आधा तो काम ऐसे ही हो गया, रूम साफ़ हो जाते हैं तो मैंने कहा नहीं, सब लगता है कि आधे काम ख़त्म हो जाते हैं। और सब होता है शुरुआत पानी से, गर्म पानी से। और मैंने जो है चढ़ा दी है अपनी पानी। पानी गर्म होने के बाद वही मैंने पहले भी आपसे वो बताया है, मैं जो है थोड़ी शहद और नींबू से लेती हूँ और हस्बैंड को ऐसे सादा ही दे देती हूँ, वो सादा ही पानी पीते हैं, हल्का सा गर्म हो मतलब हल्का सा।
ये अब चने जाएंगे प्रेशर कुक होने के लिए। मैं इसे पहले प्रेशर कुक कर लेती हूँ, उसके बाद से ये बनने के प्रोसेस में जाते हैं।
अब आटे गूँथ लूँगी ताकि वो बनने से पहले सेट हो जाए। उसके बाद सब्ज़ी की तैयारी होगी।
तो ये देखिए, सब्ज़ी से पहले तो मुझे मेहंदी लगानी होगी, नहीं तो ये भी ऐसे छूट जाएँगे। तो मेहंदी लगा लेते हैं, मैं उसे पूरे से अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। बालों के एक एक लटों को पकड़ के और तब मेहंदी में डिप करूँगी, थोड़ी सी लगाऊँगी और फिर मैं ये जूड़े के जैसे मैं इसे बना लूँगी। हाँ, मेहंदी जो है गिरने लगी थी, इसलिए मैं कपड़ा लाई और उसको मैंने पीछे लपेट लिया ताकि मेहंदी जो है उसी पे गिरे, मेरे कपड़े पे, मेरे ड्रेस पे ना गिरे। वैसे मैंने मेहंदी जो है वो सही घोला था, वो बहुत गीला नहीं था। और ये देखिए मेरी मेहंदी पूरे परफेक्ट तरीके से अच्छे से लग चुकी है, लग चुकी है ना। देखिए दोस्तों, मेरे हाथों में जो रंग चढ़ गया है, मुझे नहीं लग रहा है कि ये मेहंदी ख़राब है। मुझे तो पहले लगा कि पता नहीं इसका रंग आएगा या नहीं, लेकिन ये मेहंदी का रंग आ रहा है, मेरे हाथों में ये दिख रहा है, इस वजह से लग रहा है कि इसका रंग अच्छा आएगा। आप देखते हैं और तब जाके आपको शेयर करेंगे। अब मैंने ये कढ़ाई चढ़ा ली है और इसमें बनेगी आलू और गोभी की सूखी सब्जी। आप सोच रहे होंगे कि ये चने भिगोए थे, बॉईल किए थे चने, तो ये सब्ज़ी क्यों बनने लगी? तो इसलिए ये सब्ज़ी बनने लगी ताकि अब लेट हो चुकी थी और मैं, मुझे ये सूखी सी सब्ज़ी और पराठों के साथ में इसे देना था बेटी को, ताकि वो स्कूल समय से जा सके, इसलिए मुझे ऐसा करना पड़ा। पराठे बनेंगे और पराठों के साथ ये सब्ज़ी जो है वो लंच के लिए मैं इसे दे दूँगी और खाने के लिए भी इसको दे दूँगी। तो देखिए ये सब्ज़ी और पराठे बन चुके हैं मेरे और अब बनेंगी मेरी चाय, क्योंकि बेटी जा चुकी है और तब मैं चाय बना रही हूँ ताकि आराम से पी सकूँ। हस्बैंड भी नहीं थे, नहीं तो सुबह बना देती, लेकिन जब चली जाती है बेटी तभी मैं अक्सर ही ये चाय बनाती हूँ ताकि मैं आराम से इसको बैठ के तसल्ली से पी सकूँ। जब तक चाय पीती हूँ तब तक ये दूध भी उबल जाएँगे।
तो चलिए अब हम बनाने लगते हैं अपने छोले। और ये डाली है मैंने सरसों की तेल। हम लोग सरसों का तेल ही ज़्यादा खाते हैं बिहार में तो वैसे भी।
तेल गरम हो चुका है और हम डालेंगे इसमें जीरा और ये इलायची है, ये खोल दिया है मैंने। और ये जो है लौंग है, मतलब गरम मसाले, ये दालचीनी के एक टुकड़े, दो मिर्चें हैं और ये तेज़ पत्ते। मैं इसे डाल दूँगी।
थोड़ी देर के बाद इसमें डालेंगे ये प्याज कटी हुई।
और देखिए जब तक ये सब्ज़ी बनेगी तब तक मैं क्या, ये बाल भी सूख जाएंगे मेरे। और मैंने मसाले डाले हैं जैसे कि हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर और थोड़ा सा जीरा मिर्च जो है मैं वो टमाटरों में पीस देती हूँ। वैसे देखिए ये प्याज जो है सही से भून चुके हैं जितने चाहिए थे। अब इसमें मसाले मैं डालती हूँ और फिर इसमें दो चम्मच जो है अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल देती हूँ मैं। और तब मैं इसे अच्छे से भूनूंगी ताकि वो मसाले जो है अलग हो जाएं तेल से। और ये है काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, इससे प्यारा सा रंग आता है इसमें। और ये देखिए टमाटर जो है वो मैं उसको मैं पीस लेती हूँ। तो अब टमाटर जो है पीसे जा चुके हैं और अब डालेंगे इसे मसालों में और फिर तब इसे भूजो भूनेंगे ताकि इसमें भी अच्छा सा जो है तेल अलग हो जाए। और उसके बाद तुरंत ही नमक डालते हैं हम, टमाटर डालते ही के साथ में, और टमाटरों को भी पका लेंगे इसी में। और देखिए अभी से ये तेल जो है छोड़ने लगा है, यानी कि मसाले जो है अच्छे से पक गए हैं। अब ये थोड़ा रेडी प्रोसेस में है। अब अब मैं इसे थोड़ा ढक लूँ ताकि ये प्याज जो है उसके अच्छे से गल जाए। और प्याज गलने के बाद अब मैं ये चने जो है थोड़े से ग्राइंड कर लेती हूँ ताकि वो ग्रेवी में अच्छी आती है, हल्के से दरदरे से, ज़्यादा नहीं। और ये देखिए इसी तरह से कुछ हो गया है ये हल्के से, और कुछ कुछ छूट गया, कोई बात नहीं है। अब हम देखिए तो ये कितना अच्छा सा तेल अलग हो चुका है मसालों से, यानी कि ये मसाले जो है अच्छे से भुने जा चुके हैं। अब मैं इसमें जो चने हैं अब डाल सकती हूँ इसमें। अब इसमें जो पीसे हुए जो चने हैं ना दरदरे से, उसको पहले डाल देते हैं और एक मिनट के लिए, बस एक मिनट के लिए इसको भूनेंगे। और फिर जो है सारे चनों को मैं डाल देती हूँ और उसे सब उसे भी मिला करके एक मिनट तक भूनूंगी। और उसके बाद उसमें पानी मिलाए जाएंगे, जितना भी पानी हो सके आप अपना मिला सकते हैं। वैसे हमें चावलों के साथ खाना है इसलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा पानी डाला था। अब मैं गरम मसाले डाल करके और इस कुकर को बंद कर दूंगी और सीटी आने तक मैं तब तक नहा लेती हूँ ताकि मेरे बाल भी धुल जाए। और फिर मिलती हूँ आपसे।
तो दोस्तों मैंने अपने हेयर को वॉश कर लिया है। अब जो है मुझे लग रहा था पहले कि पता नहीं कैसा इसका रिज़ल्ट होगा, लेकिन ठीक है, बहुत ही अच्छा है। अब जब मैं इसे शैम्पू करूँगी तो जा कर के ये सही से समझ में आएगा, लेकिन अभी तो ऐसे एकदम से बिल्कुल ही साफ़ हो गया है और एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट से मुलायम से दिख रहे हैं।
और लग भी रहे हैं बहुत से अच्छे, एकदम से अच्छी इसकी जो है, इसका टेक्सचर जो बहुत है, बहुत अच्छा हो गया है। तो मुझे ऐसा लग नहीं रहा था कि ये जो मेहंदी है इस तरह का काम करेगा, लेकिन अच्छा है, बहुत अच्छा है। तो मैं अब जाऊंगी अपनी ड्यूटी, और आज तो लेट थोड़ा हो गया है, लेकिन खैर कोई बात नहीं है, मैं कर लूँगी किसी भी तरह से मैनेज। और मेरे परिवार में बहुत सारे लोग जुड़ते जा रहे हैं, मुझे इसकी बहुत खुशी है। तो मैं उन लोगों को thank you कर रही हूँ, जो thank you, बहुत बहुत thank you आपको, जो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं और जो अभी देख भी रहे हैं उनको भी thank you. और आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और अपने फ्रेंड और फैमिली से शेयर ज़रूर करें। और जब सब्सक्राइब करें तो बेल बटन को ज़रूर से हिट करें, ताकि मेरे आने वाली जो और वीडियोस हैं उसके नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे चली जाए। और मैं अब इस ब्लॉग का यहीं पे एंड करती हूँ, क्योंकि अब मुझे हो रहा है लेट और मैं आगे का ब्लॉग नहीं बना पाऊँगी और चीज़ें नहीं कर पाऊँगी। लेकिन मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ। तो ये देखिए जो सब्जी है वो ये कलर इसका बहुत ही प्यारा सा आया है। मैं आपको यहाँ पे रख के दिखाती हूँ और थोड़ा सा टेस्ट करके भी आपको दिखाती हूँ कैसा है। तो ये देखिए, ये इस तरह से दिख रहा है और मैं ज़रा इसे टेस्ट कर लूँ। बहुत ही परफेक्ट से परफेक्ट इसका स्वाद आया है और सब कुछ बराबर है। आप ज़रूर बनाइएगा मेरे इस तरीके से। और तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, अपना ख्याल रखिए और इसी के साथ मैं विदा लेती हूँ। बाय बाय। देखिए ये मेहंदी से लाल हो गए हैं। बाय दोस्तों, बाय। अब मिलते हैं अगले ब्लॉग्स में।